दसवीं बोर्ड परीक्षा 2024 कक्षा 10 की सामाजिक विज्ञान का जो पेपर है वो आपके 16 मार्च 2024 को इसका पेपर होने वाला है। तो उसके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन पेपर आपके सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से तैयार कर लेना, याद कर लेना, आपके काफ़ी जो अच्छे मार्क्स इससे प्राप्त होंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं और इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस वीडियो में हम देख लेते हैं। पहला प्रश्न आपके खंड अ में है, अब सदा वाला आएगा ये। तो पहला क्वेश्चन है कि दांडी मार्च का प्रारंभ किया गया था। तो दांडी मार्च कब शुरू हुआ था? तो उसका सही उत्तर हो जाएगा आपके 12 मार्च 1930 को। 12 मार्च 1930 को जो दांडी मार्च है वो शुरू किया गया था। शुरू कहाँ से हुआ था? तो ये साबरमती आश्रम से शुरू हुआ था, साबरमती आश्रम से। नेक्स्ट है फिर आपके विश्वव्यापी आर्थिक मंदी का सबसे बुरा असर किस पे पड़ा था? तो इसका उत्तर हो जाएगा अमेरिका। सबसे ज़्यादा असर जो पड़ा था आर्थिक मंदी का, जो कि उन्नीस सौ उनतीस में आई थी, इसका असर सबसे ज़्यादा अमेरिका में पड़ा था। आपके सामाजिक अगर आपने टेस्ट नहीं दिया तो टेस्ट का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर आप क्लिक करके टेस्ट दे सकते हैं। और आपके ऐप के ऊपर जो उसमें आपके pdf वगैरह इस पेपर की pdf भी आपको ऐप में उपलब्ध है। इसके अलावा आप 10वीं का जो WhatsApp ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लेना, लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और आपकी जो गणित विज्ञान के जो पेपर होंगे उसके लिए आपको काफ़ी फायदा वहाँ से मिलेगा। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत में प्रथम कपड़ा मिल कहाँ स्थापित हुई? तो इसका उत्तर लिखेंगे हम मुंबई में। बम्बई में ये अठारह सौ चौवन में सबसे पहले भारत में कपड़ा मिल स्थापित हुई थी। नेक्स्ट है विभिन्न देशों के बीच परस्पर तीव्र और एकीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो उसको वैश्वीकरण कहा जाता है, ग्लोबलाइजेशन कहा जाता है, वैश्वीकरण। भारत में दलीय व्यवस्था कैसी है? तो भारत में बहुदलीय व्यवस्था है, एक से अधिक दल भारत में हैं। निम्न से अनौपचारिक उधारदाता नहीं है, तो इसमें से अनौपचारिक उधारदाता सहकारी समिति नहीं होगा। सकल घरेलू उत्पाद का ये स ग उ इसका पूरा नाम बताएं तो सकल घरेलू उत्पाद इसका पूरा नाम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामाजिक विभाजन अधिकांशतः आधारित होता है, तो ये जन्म पर आधारित होता है। कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल है? तो शिक्षा समवर्ती सूची में शामिल है। नेक्स्ट है यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय जो बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स में यूरोपीय संघ का मुख्यालय स्थित है। कौन सा परिवहन का साधन भारत में प्रमुख रूप से साधन है? तो ये रेल परिवहन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर आपके भारत का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? तो प्राचीन और प्रमुख उद्योग हो जाएगा सूती वस्त्र उद्योग। नेक्स्ट है बक्सा टाइगर रिजर्व किस खनिज के खनन से खतरे में है? तो ये डोलोमाइट के खनन से खतरे में है। आयु के आधार पर पुराना जलोढ़ किस नाम से जाना जाता है? दो जलोढ़ होते हैं, एक पुराना जलोढ़ और एक नया जलोढ़। तो नया जलोढ़ जो होता है उसको खादर कहते हैं और पुराने को बांगर कहा जाता है। तो ये पुराना है तो बांगर उत्तर हो जाएगा इसका, पुराना है तो इसका उत्तर हो जाएगा बांगर, नए को कहा जाता है खादर। याद कैसे रखेंगे? खान से याद रखना, खान में खा से खादर है, न से नया जलोढ़ है, तो नया जलोढ़ यानी कि न और खा, ठीक है, तो ये आपके याद रखना हो जाएगा, खादर में आपके नया होता है। नेक्स्ट है राजा राम मोहन राय के समाचार पत्र का नाम क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा संवाद कौमुदी। केसरी और मराठा ये बाल गंगाधर तिलक के समाचार पत्र थे। गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखी ये कमेंट करके आप बताएंगे। गुलामगिरी पुस्तक जो है उसके लेखक कौन है।
नेक्स्ट आपके रिक्त स्थान की क्वेश्चन है। पहला प्रश्न है कि एच डी I का पूरा नाम बताना है। मानव विकास सूचकांक होता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। ऐतिहासिक आख्यान क्या कहलाते हैं? इसको गाथा गीत कहा जाता है। लोकतंत्र में शासन की अंतिम शक्ति किसमें क्या हाथों में होती है? तो ये जनता के हाथों में होती है। भारतीय चुनाव आयोग किसका पंजीकरण करता है? तो राजनीतिक दलों का पंजीकरण करता है। पुराना और विश्वस्त कर्मचारी क्या कहलाता है? तो उसको जोबर कहा जाता है, उसको जोबर कहा जाता है। विदेशी कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को विदेशी निवेश कहा जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किया गया निवेश विदेशी निवेश कहलाता है। कौन सा एक प्राकृतिक उर्वरक है? तो उसका तलछट हो जाएगा आंसर, तलछट एक प्राकृतिक उर्वरक है। फिर आपके तीसरे प्रश्न में दस वन लाइनर आएंगे, तो इन दस वन लाइनर को इसमें देख लेते हैं। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको एक एक पंक्ति में देना है। गुमास्ता कौन है? गुमास्ता कौन थे? गुमास्ता के बारे में आपको बताना है। तो गुमास्ता कौन होते थे? गुमास्ता देख, ये बुनकरों पर नियंत्रण करने वाले वेतनभोगी कर्मचारी गुमास्ता कहलाते थे। तो वेतनभोगी कर्मचारी जो होता था उसको गुमास्ता के नाम से जाना जाता था। एक ही आपको स्टेपलर के बारे में देख लेना है। ऐसा व्यक्ति जो रेशों के हिसाब से ऊन को छांटता है उसको स्टेपलर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर आपका ये कि महिला के घरेलू उत्पीड़न से बचाव के लिए कोई एक तरीका बताना है। महिला को घरेलू उत्पीड़न से बचाने के लिए एक तरीका आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन है, महिलाओं को घरेलू उत्पीड़न से बचाने का कोई एक उपाय, तो इसका उत्तर हो जाएगा घरेलू हिंसा अधिनियम और अन्य कानूनी जानकारियों की नियमों की जानकारी देना इसका एक प्रमुख उपाय हो सकता है। अगला प्रश्न फिर आपके, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? तो लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? तो सत्ता की साझेदारी संघर्ष की भावनाओं को कम करता है और प्रजातांत्रिक भावनाओं के अनुकूल होता है, इसलिए सत्ता की साझेदारी आवश्यक है। अगला जो क्वेश्चन आपके फ्लाई शटल के कोई दो लाभ आपको बताना है कि फ्लाई शटल के दो लाभ लिखिए। तो फ्लाई शटल के दो प्रमुख लाभ है, एक तो उत्पादन क्षमता बढ़ती है इससे और एक श्रम की मांग में गिरावट आती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, संगठित क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? तो संगठित क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? वे उद्यम अर्थात कार्य स्थान आते हैं जहां पर रोजगार की अवधि नियमित होती है, काम सुनिश्चित होता है और सरकारी नियमों और विनियमों का पालन किया जाता है, उसको हम संगठित क्षेत्र कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्वीकरण किसे कहा जाता है? वैश्वीकरण की परिभाषा आपको इसमें लिखनी। तो वैश्वीकरण की परिभाषा है विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की जो प्रक्रिया है उसको वैश्वीकरण के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि राजनीतिक दल के प्रमुख अंग कौन-कौन से हैं? तो राजनीतिक दल के तीन प्रमुख अंग होते हैं, एक तो नेता होता है और एक उसके सदस्य होते हैं और एक उसके समर्थक होते हैं। राजनीतिक दल के प्रमुख अंग, तो इसमें आपके नेता होते हैं, सक्रिय सदस्य होते हैं और उसके अनुयायी या फिर समर्थक होते हैं।
नेक्स्ट है फिर आपने किस क्षेत्र में उत्पादक कच्चे माल को परिष्कृत वस्तुओं में परिष्कृत वस्तुओं में परिवर्तित करते हैं? ये आपके द्वितीय क्षेत्र में होता है। इसका उत्तर लिखेंगे हम यहाँ पे द्वितीयक क्षेत्रक, द्वितीयक क्षेत्रक विनिर्माण उद्योग जितने भी उसी में आते हैं। जनजातीय आदिवासी क्षेत्रों में वनों की कटाई या निम्नीकरण का प्रमुख कारण क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके जूम खेती, जूम खेती। नेक्स्ट है बेगार से आप क्या समझते हैं? तो बेगार क्या होता है? बेगार बिना किसी पारिश्रमिक के काम करवाना बेगार कहलाता है। बिना पैसे दिए काम करवाना, बिना मजदूरी के काम करवाना बेगार कहलाता है। अगला प्रश्न है फिर आपके विकास के लिए धारणीयता या फिर सतत पोषणीय विकास महत्वपूर्ण क्यों है? तो क्वेश्चन है अपना ये, विकास के लिए धारणीयता या सतत पोषणीय महत्वपूर्ण क्यों है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके, विकास वह स्तर है जो भावी पीढ़ी पर बिना बोझ डाले किया जाता है, सतत विकास धारणीय विकास कहलाता है। इसके प्रमुख जो चरण है वो इस प्रकार से हैं। तीव्र आर्थिक विकास से प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन से प्राकृतिक संसाधन समाप्त हो जाएंगे, जिससे कि भविष्य में सभी देशों में विकास खतरे में पड़ जाएगा। तीव्र औद्योगिकीकरण से पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी को नुकसान पहुंचता है और जो पर्यावरण प्रदूषण का कारण भी बनता है और विभिन्न भविष्य में प्राकृतिक संतुलन को बाधित करता है। नेक्स्ट है फिर आपके लोकतंत्र एक जवाबदेही, उत्तरदायी और वैध सरकार का निर्माण कैसे करता है? तो लोकतंत्र वाला ये क्वेश्चन है, इसका उत्तर हो जाएगा लोकतंत्र में निर्णय लेने, निर्णय निर्माण में जनता का अप्रत्यक्ष भागीदारी होती है और निर्णय निर्धारित मापदंड और प्रक्रिया के अनुसार जो लिए जाते हैं, जो निर्णय लोगों को, लोगों के लिए अधिक स्वीकार्य बनाते हैं और निष्पक्ष और नियमित चुनाव होते हैं और सूचनाओं को साझा किया जाता है। अगला प्रश्न आपके ये कि भारत में राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय स्तर और क्षेत्रीय स्तर, क्षेत्रीय दल की जो मान्यता के क्या मापदंड है वो आपको बताना है। तो राष्ट्रीय स्तर और क्षेत्रीय स्तर पर जो इनके दल जो है इनके मान्यता के क्या मापदंड है, तो राष्ट्रीय दल के लिए आपको याद रखना है कि यदि कोई दल लोकसभा चुनाव में पड़े कुल वोटों या फिर चार राज्यों की विधानसभा चुनाव है उनमें कुल वोटों का छः प्रतिशत प्राप्त कर लेता है या फिर और लोकसभा चुनाव में जो कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज करता है तो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता प्राप्त हो जाती है। ऐसे कुल जो अपनी किताब के अनुसार सात राष्ट्रीय दल हैं 2019 तक, 2019 की बात हो रही तो वहाँ पे आपके सात लिखने हैं। फिर आपके हैं क्षेत्रीय दल, जब कोई पार्टी राज्य विधानसभा के चुनाव में पड़े कुल मतों का छः प्रतिशत या फिर कम से कम दो सीटों पर जीत दर्ज कर ले तो उसको क्षेत्रीय दल के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न ये, भारतीय राजनीति में जातिवाद की समस्या आपका उल्लेख करना है। तो भारतीय राजनीति में जातिवाद की समस्या है, तो भारतीय राजनीति में जाति के अनेक रूप दिखाई देते हैं, जैसे उम्मीदवारों का चुनाव जातियों की संख्या के हिसाब से और सरकार के गठन में जातियों के प्रतिनिधित्व को देना, जातिगत भावनाओं को भड़काकर वोट पाने की कोशिश करना और जातिगत गोलबंदी और निम्न जातियों की राजनीतिक चेतना का उदय है, ये प्रमुख इसकी समस्या है।
नेक्स्ट है, जल दुर्बलता क्या है, इसके प्रमुख कारण लिखिए। जल दुर्बलता, इसके प्रमुख कारण। जल दुर्बलता का अर्थ होता है किसी क्षेत्र में उपलब्ध जल उपलब्ध होने के बावजूद भी वहाँ पर जल प्राप्ति की कमी होना। इसके अनेक कारण हैं, जैसे अत्यधिक जनसंख्या होने के कारण जल उपलब्ध नहीं होना, सभी स्थानों पर जनसंख्याओं के अनुपात में जल का वितरण नहीं होना और जल का अनेक कारणों से प्रदूषित होना। जल में अत्यधिक मात्रा में लवणता भी जल दुर्बलता का कारण बनती है। समय की मांग है कि जल संसाधनों का संरक्षण और प्रबंधन करें, आने वाले समय में जल को सुरक्षित रखें। अगला प्रश्न ये कि चौरी चौरा कांड पर एक टिप्पणी लिखनी। चौरी चौरा कांड के ऊपर टिप्पणी आपको लिखनी। तो चौरी चौरा कांड के ऊपर टिप्पणी है, 5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के चौरी चौरा नामक स्थान पर उग्र भीड़ ने स्थानीय पुलिस थाने पर जो आग लगा दी थी, जिसमें एक थानेदार, 21 सिपाही जिंदा जल गए थे और यह घटना जो है वो चौरी चौरा कांड के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन को रोकने के उपाय एवं संरक्षण को समझाइए। तो मृदा अपरदन को रोकने के उपाय और या फिर संरक्षण के समझाना है तो सब अधिक से अधिक वृक्षारोपण करके वनोन्मूलन को रोक करके इसको मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। मरुस्थलीय या अन्य क्षेत्रों में होने वाले अति पशुचारण को रोक करके भी मृदा अपरदन रोक सकते हैं। जनसंख्या वृद्धि के कारणों से होने वाले अव्यवस्थित निर्माण को रोक करके भी ये काम इसको संरक्षण कर सकते हैं मृदा अपरदन को। रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर जैविक खाद का उपयोग करके मृदा अपरदन रोका जा सकता है। पहाड़ी या ढलान क्षेत्र वाले खेतों में सीढ़ीनुमा खेत बनाकर कृषि कार्य करके मृदा अपरदन को कम किया जा सकता है। छापेखाने में धार्मिक सुधार पर प्रभाव पड़ा कैसे, इसका वर्णन करना है। तो छापेखाने में धार्मिक सुधार पर प्रभाव पड़ा कैसे, तो 19वीं सदी में सामाजिक सुधारक और धर्म सुधारकों के बीच सामाजिक कुरीति और धार्मिक पूजा संबंधी विचारों को लेकर काफ़ी विवाद था। छापेखाने के आविष्कार से स्थानीय भाषा में पुस्तकों का प्रकाशन संभव हुआ। इसके परिणाम स्वरूप लोगों के तार्किक जो चिंतन है वो इसका विकास हुआ और धार्मिक सुधार पर इसका काफ़ी प्रभाव पड़ा। नेक्स्ट है, व्यापार संतुलन से आप क्या समझते हैं? व्यापार संतुलन तो किसी भी देश के व्यापार संतुलन को आयात व निर्यात के अंतर के द्वारा संतुलित किया जाता है। यदि आयात मूल्य और निर्यात मूल्य लगभग समान है तो इसको व्यापार संतुलन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं, इनका वर्णन करना। लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं, तो एक तो इसके चार रूप विद्यमान हैं, निम्न चार रूप इसमें विद्यमान है। पहला तो है एक ही सरकार के विभिन्न अंगों जैसे कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के मध्य सत्ता का विभाजन। दूसरा है कि सरकार के विभिन्न स्तरों पर केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार के मध्य सत्ता का विभाजन। और तीसरा आपके ये है इसमें कि विभिन्न सामाजिक समूह जैसे धार्मिक, भाषाई, पिछड़े और अल्पसंख्यक समूह के बीच सत्ता का विभाजन। चौथा है कि राजनीतिक दलों, दबाव समूह और किसानों, औद्योगिक मजदूरों और आंदोलन के बीच में जो सत्ता का विभाजन। ये चार प्रकार के जो सत्ता का इसमें विभाजन किया जाता है, साझेदारी का विभाजन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके वैश्वीकरण में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी की प्रमुख भूमिका बताइए।
वैश्वीकरण में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी की प्रमुख भूमिका। देखो, दूरसंचार सुविधाएं, टेलीफोन, मोबाइल, फैक्स आदि वे विश्व भर में एक दूसरे के संपर्क करने, सूचनाओं का तत्काल प्रभाव से प्राप्त करने और संवाद का एक प्रमुख प्रयोग है और इसका हम प्रयोग इसमें करते हैं। कंप्यूटर ने वैश्वीकरण को गति प्रदान की है। जीवन के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटर का प्रवेश हो गया है। इंटरनेट से स्थितियाँ ही बिल्कुल बदल गई हैं और संपूर्ण विश्व की जानकारी और घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। इंटरनेट के माध्यम से सारा कार्य हो सकता है। नेक्स्ट है, उपभोक्ता संरक्षण परिषद के दो कार्य बताइए। तो उपभोक्ता संरक्षण परिषद के दो कार्य हैं। पहला तो ये कि यह परिषद उपभोक्ताओं के संरक्षण का कार्य करती है। दूसरा ये है कि उपभोक्ताओं को मार्गदर्शन करती है कि वे कैसे उपभोक्ता अदालत अदालत में अपना मुकदमा दर्ज करा। फिर आपका जो पेपर है वो खंड सा में आएगा, चार क्वेश्चन आएंगे तीन तीन नंबर के। तो ये देख लेते हैं। पहला आपके ये है कि सत्ता के विकेंद्रीकरण से क्या अभिप्राय है और विकेंद्रीकरण के पीछे बुनियादी सोच क्या है, या शासन में संघीय और एकात्मक स्वरूपों का मुख्य अंतर क्या है, उदाहरण सहित स्पष्ट करना है। तो शासन के संघीय और एकात्मक स्वरूप में क्या मुख्य अंतर है, उदाहरण से स्पष्ट करना है। संघीय शासन व्यवस्था, इस व्यवस्था के स्वरूप में दो स्तरों की सरकारें होती हैं और अपने अपने स्तर पर स्वतंत्र होकर कार्य करती हैं। इस व्यवस्था में राज्य सरकारों को शक्तियां संविधान से प्राप्त होती हैं। इस व्यवस्था में संघ और राज्य सरकारों के बीच विषयों का विभाजन किया जाता है। ये इस व्यवस्था में सरकारों, राज्य सरकारों अपने कार्य के लिए केंद्र सरकार के प्रति जिम्मेदार नहीं होती हैं और इस व्यवस्था में केंद्रीय सरकार राज्य सरकारों को कुछ विशेष कार्य करने का आदेश नहीं दे सकती है। उदाहरण के लिए अपने भारत में है, संयुक्त राज्य अमेरिका में है, बेल्जियम में है, कनाडा में और ऑस्ट्रेलिया में, ये इसके प्रमुख उदाहरण हैं। अब आपके एकात्मक स्वरूप वाले, तो एकात्मक में आपके ये हो जाएगा, इस शासन व्यवस्था के फलस्वरूप एक ही स्तर का होता है और राज्य सरकारें उसके अधीन होकर कार्य करती हैं। इसमें राज्य सरकारों को अपनी ही शक्तियों शक्तियाँ केंद्र सरकार से प्राप्त होती हैं और इस व्यवस्था में विषयों का विभाजन नहीं होता है। इस व्यवस्था में राज्य सरकारें अपने कार्यों के लिए केंद्र सरकार के प्रति जिम्मेदार होती हैं। इस व्यवस्था में केंद्रीय राज्य केंद्रीय सरकार राज्य सरकार के आदेश दे सकती हैं। उदाहरण के लिए फ्रांस है, इटली है, इंग्लैंड है, जापान है और हॉलैंड है, ये इसके प्रमुख उदाहरण हैं। फिर आपके ये था सत्ता के विकेंद्रीकरण से क्या अभिप्राय है, तो विकेंद्रीकरण के पीछे बुनियादी सोच, तो जब केंद्र और राज्य सरकार के बीच में शक्तियों को लेकर स्थानीय सरकारों को दी जाती हैं तो इसको सत्ता के विकेंद्रीकरण कहा जाता है। भारत में संघीय सत्ता की साझेदारी के तीन स्तर रहते हैं, केंद्र स्तर पर, राज्य स्तर पर और स्थानीय स्तर पर। सत्ता के विकेंद्रीकरण के प्रथम दो स्तर केंद्रीय स्तर पर राज्य स्तर से शक्तियाँ लेकर स्थानीय सरकारों को प्रदान करता है और भारत में स्थानीय सरकारों को उन्नीस सौ बानवे के संविधान संशोधन के माध्यम से अधिक शक्तिशाली बनाया गया था। विकेंद्रीकरण के पीछे की सोच क्या है, तो विकेंद्रीकरण के पीछे बुनियादी सोच यह है कि अनेक मुद्दों और समस्याओं का समाधान स्थानीय स्तर पर ही अच्छे तरीके से हो सकता है। लोगों को अपने क्षेत्र की समस्याओं को अच्छी समझ होती है, लोगों को इस बात की भी जानकारी होती है कि पैसा कहाँ खर्च किया जाए और चीज़ों को अधिक कुशलता से उपयोग किस तरह से किया जा सकता है। दूसरा ये कि स्थानीय स्तर पर लोगों को नीतिगत फैसलों से सीधे भागीदार बनाना संभव हो जाता है, जिससे कि लोकतांत्रिक भागीदारी की आदत पड़ जाती है और स्थानीय सरकारों की स्थापना स्वशासन के लोकतांत्रिक सिद्धांत को वास्तविक बनाने में सबसे अच्छा तरीका होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगठित और असंगठित क्षेत्र में आपको जो इसमें अंतर बताना है और अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों का संक्षिप्त वर्णन करते हुए उदाहरण सहित बताइए कि तृतीयक क्षेत्र अन्य क्षेत्रों से भिन्न कैसे हैं। तो संगठित और असंगठित क्षेत्र में अंतर, तो असंगठित क्षेत्र से आशय उन छोटी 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 मोटी और बिखरी हुई इकाइयों से जो अधिकांशतः राजकीय नियंत्रण से बाहर होती हैं, जबकि संगठित क्षेत्र में जो उद्यम कार्य के स्थान से होता है और जहाँ रोजगार की अवधि नियमित होती है, सरकारी नियमों और विनियमों का पालन किया जाता है। असंगठित क्षेत्र में रोजगार की शर्तें अनियमित होती हैं, जबकि संगठित क्षेत्र में रोजगार की शर्तें नियमित होती हैं। असंगठित क्षेत्र में श्रमिक मजदूरी दैनिक मजदूरी प्राप्त करते हैं, जबकि संगठित क्षेत्र में कर्मचारी श्रमिक और नियमित रूप से मासिक वेतन प्राप्त करते हैं। फिर आपके अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों का संक्षिप्त वर्णन करना है, प्राथमिक क्षेत्रक, फिर आपके आता है द्वितीयक क्षेत्रक और फिर आता है आपके ये तृतीयक क्षेत्रक। तो प्राथमिक क्षेत्र में प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं, इसको प्राथमिक क्षेत्रक कहा जाता है। प्राथमिक क्षेत्र को कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहा जाता है और भारतीय अर्थव्यवस्था के में रोजगार की दृष्टि से प्राथमिक क्षेत्र की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण है। जैसे गेहूं की खेती, मछली पालन है, वनोपज इकट्ठा करना है, खानों से खनिज को उत्खनन करना है और पशुपालन है। द्वितीयक क्षेत्र में कौन आता है? तो इस क्षेत्र के अंतर्गत वे क्रियाएं आती हैं जो प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रक्रिया के माध्यम से अन्य रूपों में परिवर्तित कर सकते हैं। इस क्षेत्र में वस्तुएं सीधे प्राकृतिक रूप से उत्पादित नहीं होती हैं, बल्कि निर्मित की जाती हैं, इसलिए विनिर्माण की प्रक्रिया अपरिहार्य है। यह प्रक्रिया किसी कारखाने अथवा घर में संचालित की जा सकती है। इस क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र भी कहा जाता है। फर्नीचर उद्योग है, कागज़ उद्योग है, सूती वस्त्र उद्योग है, लोहा इस्पात उद्योग है, इंजीनियरिंग उद्योग, ये सब इसमें शामिल है। तृतीय क्षेत्र में प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र के अतिरिक्त अन्य सभी गतिविधियों को तृतीय क्षेत्र में शामिल किया जाता है। इसके अंतर्गत वे क्रिया आती है जो प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र के विकास में मदद करती हैं। ये गतिविधियां स्वतः वस्तुओं का उत्पादन नहीं करती हैं, बल्कि उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग करती हैं। इस क्षेत्र में विभिन्न गतिविधियां वस्तुओं के बजाय सेवाओं का सृजन करते हैं, इसलिए इस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। जैसे अध्यापक हैं, डॉक्टर हैं, दूरसंचार है, शिक्षा है, रेलवे है, ये सब इसमें शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय कृषि की स्थिति में सुधार है तो भारत सरकार द्वारा लाए गए संस्थागत और तकनीकी सुधार का बारे में बताना है, या फिर भारत में दो प्रमुख रेशेदार फसलों जूट और कपास की विशेषताओं का वर्णन करना है। तो भारत भारतीय कृषि की स्थिति में सुधार हेतु भारत सरकार द्वारा लाए गए संस्थागत और तकनीकी सुधार के बारे में, तो स्वतंत्रता के पश्चात देश में संस्थागत सुधार के लिए जोतों का चकबंदी, सहकारिता, जमींदारी आदि को समाप्त करने की प्राथमिकता दी गई है। 1960 से 1970 के दशक में भारत सरकार ने कई प्रकार के जो कृषि सुधार की शुरुआत की थी। पैकेज टेक्नोलॉजी पर आधारित हरित क्रांति और श्वेत क्रांति जैसे कृषि सुधार की जो रणनीति है वो प्रारंभ की गई थी। इसके अलावा 1980 में और 1990 के दशक में व्यापार भूमि विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था, जो कि संस्थागत और तकनीकी जो सुधार पर आधारित था और इस दिशा में उठाए गए कुछ प्रमुख जो महत्वपूर्ण योगदान रहे थे।
तो रेशेदार फसलों में कपास और इसमें जूट के बारे में बताएं तो कपास जो है वो कपास सूती वस्त्र उद्योग का प्रमुख कच्चा माल है। कपास उत्पादन में चीन का, भारत का चीन के बाद दूसरा स्थान आता है। पठारी और काली मृदा कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती हैं। इसको उगाने के लिए उच्च ताप, हल्की वर्षा और 210 दिन पाला रहित धूप की आवश्यकता होती है। जूट को सुनहरा रेशा कहा जाता है। जूट उत्पादन बाढ़ क्षेत्र में जल निकासी वाली उर्वरक भूमिका मृदा पाई जाती है। उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। पश्चिम बंगाल, बिहार, असम, उड़ीसा इसके प्रमुख जूट उत्पादक राज्य हैं। अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनतीस की आर्थिक मंदी के प्रमुख कारण का व्याख्या करनी है या फिर ब्रेडन की जुड़वा संतान के बारे में क्या समझते हैं। तो उन्नीस सौ उनतीस की आर्थिक मंदी के प्रमुख कारण, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में संपूर्ण विश्व में आर्थिक मंदी का सामना करना पड़ा था, जिसके नकारात्मक प्रभाव सभी देशों पर पड़े थे। इसके निम्न कारण थे। पहला तो कि उत्पादन की अधिकता, दूसरा है गिरावट में कमी। तो कृषि उत्पादों की अधिकता के कारण मूल्य में गिरावट आई, परिणाम स्वरूप किसानों की आय स्तर गिरने लगा। इस कारण जो सभी किसान अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए उत्पादन पर बल देने लगे, अतः खरीदारों की कमी हो गई। इसके कारण आर्थिक सुधार संभव नहीं हुआ। गिरावट, ऋणों में गिरावट। तो उन्नीस सौ बीस के दशक में अमेरिका विश्व की प्रमुख अर्थव्यवस्था में शामिल था, विभिन्न देशों के ऋण में अदायगी भी करता था, परंतु आर्थिक मंदी के कारण अमेरिकी शेयर मार्केट में गिरावट आने से सभी देशों में आर्थिक संकट की स्थिति, स्थिति में गिरावट आई। ब्रेडन वुड की जो जुड़वा संतान के बारे में क्या समझते हैं, तो विश्व युद्धों के बाद अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था में नियमित करने हेतु जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस में अमेरिका के ब्रेडन वुड नामक स्थान पर एक सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें मौद्रिक और वित्तीय मामलों को नियंत्रित करने हेतु सहमति बनी थी, जो कि ब्रेडन वुड सम्मेलन कहलाता है। ब्रेडन वुड सम्मेलन में युद्धोत्तर पुनर्निर्माण हेतु दो संगठनों का स्थापना की गई, जिन्हें ब्रेडन वुड की जुड़वा संतान कहा जाता है। एक तो ये कि I L O अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और दूसरा ये है अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण विकास बैंक, इसको विश्व बैंक के नाम से भी जाना जाता है। इन दोनों को जुड़वा संतान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, रूमानीवाद से आप क्या समझते हैं, राष्ट्रीयता के विकास में योगदान लिखिए। और इसका अथवा में आपके उन्नीसवीं सदी में राष्ट्रों के विकास किस आधार पर हुआ, दोनों को समझाना है। उन्नीसवीं सदी में राष्ट्रों का विकास किस आधार पर हुआ, तो उन राष्ट्रों का विकास विभिन्न प्रकार से हुआ, तो राष्ट्रीयता की भावना का कारण नवीन राष्ट्र की संकल्पना बनी। जैसे जर्मनी का विकास, इसमें आपको संसद है, बिस्मार्क की भूमिका है, विजय उत्सव के बारे में बताना है। फिर आपको इटली के विकास के बारे में बताना है, जिसमें मेजिनी का योगदान है, कावूर का योगदान है, गैरीबोल्डी का योगदान और विक्टर इमैनुएल का योगदान बताना है। ये पूरा आप स्क्रीनशॉट ले लें, यहाँ पर आपको जो इसका है जो देख के बता दें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि भारत की अर्थव्यवस्था में बैंक किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं या स्वयं सहायता समूह क्या है, स्वयं सहायता समूह की कार्यविधि को विस्तार से बता। तो इसमें एक तो आपको स्वयं सहायता समूह के बारे में बताना है, तो ये इसका जो पूरा स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लें, इसको आप एक बार देख लेना। और फिर इसके दूसरा क्वेश्चन आता है आपके भारतीय अर्थव्यवस्था में बैंक महत्वपूर्ण भूमिका किस प्रकार से निभाते हैं, तो ये आपको पूरा जो इसका यहाँ पे वर्णन कर देना है। फिर आपको ये दिए गए मानचित्र, रेखा मानचित्र में आपको निम्न आणविक नगरों को बताना है। ये नरोरा है, तलचर है, कलपक्कम है और रावतभाटा है। रावतभाटा आपको चित्तौड़ में बनना है, अपने राजस्थान में बनना है, और नरोरा उत्तर प्रदेश में बनना है, तलचर ये आपके उड़ीसा में बनना है, और कलपक्कम आपको ये आंध्र प्रदेश में बना है। फिर आपके मानचित्र में बताना है लोहा इस्पात, इसमें राउरकेला है, बोकारो है, भिलाई है और सेलम है। तो ये राउरकेला, भिलाई आपके छत्तीसगढ़ में बनना है, बोकारो आपको झारखंड में बनना है। और इस प्रकार से आपका जो पूरा पेपर वहाँ पे तैयार हो जाएगा। और इसकी जो pdf है ऐप के ऊपर आपको उपलब्ध है, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना। साथ ही आपके इसके बाद में एक पेपर और आने वाला है, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब। आगे की वीडियो में इस हम दूसरे मॉडल पेपर की चर्चा करेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें से भी आपके कई क्वेश्चन आप परीक्षा में देखने को जरूर मिलेंगे। तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐप को डाउनलोड कर लेना।